हेलो my dear students, क्या हाल चाल है सबके? उम्मीद करता हूं बिल्कुल बढ़िया और शानदार होंगे। स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका मैथमेटिक्स कोच आशीष भाटिया और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारे अमेजिंग से चैनल commerce wallah पर। बच्चों, जो हमने commerce wallah के चैनल पर cuet स्प्रिंट commerce की सीरीज शुरू की थी, उसमें आज हम लोग जो नया चैप्टर लेकर आए हैं वो है probability distribution. अब आप बोलोगे सर ये probability distribution तो हमारा एक टॉपिक है, आप इसको चैप्टर क्यों बोल रहे हैं? Because बेटा अगर आप अपने cuet का सिलेबस देखेंगे तो वो अगर सेक्शन ए वाला पार्ट जो है वहां पर probability का जो पार्ट कवर अप हो रहा है उसका नाम ही probability distribution के नाम से दे रखा है। ऐसा इसलिए करा हुआ है because core maths वाले जो स्टूडेंट हैं उनके लिए probability चैप्टर के अंदर जो स्टार्टिंग के टॉपिक्स हैं, कंडीशनल probability हो गया आपका, इंडिपेंडेंट इवेंट्स हो गया, then Bayes theorem, then theorem of total probability, ये चारों टॉपिक जो हैं आपके वो अप्लाइड मैथ्स वाले स्टूडेंट्स ऑलरेडी class 11th में पढ़ चुके हैं। तो class 11th वाले में जो टॉपिक वो पढ़ चुके हैं तो ऑब्वियस सी बात है वो cuet के सिलेबस का पार्ट उनके लिए नहीं बनेंगे, ठीक है, class 12th का ही रहना है। तो that means बच्चे हमारे पास जो class 12th में कोर एंड अप्लाइड का कॉमन पार्ट है, जो probability distribution and binomial distribution का टॉपिक है, वो आपके पास सेक्शन ए में डाला गया है, इसीलिए उसका नाम क्या रखा गया है, probability distribution. तो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ probability distribution को कवर अप करेंगे। तो यानी अगर मैं अप्लाइड मैथ्स के स्टूडेंट्स को बोलूं तो बेटा आपको probability distribution और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन ही पढ़ना है, Poisson and normal distribution CUET के लिए नहीं पढ़ना है। और अगर मैं कोर मैथ्स वालों को बोलूं तो आपको बेटा probability distribution और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन इस वीडियो से कवर अप करना है, और जो आपके स्टार्टिंग के चार टॉपिक हैं वो आपको नेक्स्ट वीडियो में या फिर जो डिफरेंट वीडियो आएगी probability की आपको उससे कवर अप करने हैं। बट ये वीडियो तो कंपलसरी है दोनों कोर मैथ्स के लिए भी और अप्लाइड मैथ्स के लिए, और ये वीडियो में सिर्फ सेक्शन ए वाला पार्ट कवर अप किया जाएगा, ठीक है। अब सेक्शन ए में से बेटा आपके पास आप मान सकते हो कि probability distribution के टॉपिक से आपको मिनिमम दो क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, आराम से दो क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं पंद्रह में से, ठीक है। और जो probability distribution वाला पार्ट है, ठीक है, और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन वाला पार्ट है वो काफी इजी है कंपेयर टू जो बाकी कोर वालों के लिए चार टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो यहां पर आपके पास फुल क्या बोलते हैं कि श्योरिटी रहती है कि भाई आपके पास लिमिटेड फॉर्मूले हैं और उन्हीं पर आपके पास क्या आना है, क्वेश्चन आने हैं। तो वहां पर क्या होता है कि एक्यूरेसी बढ़ जाती है आपके पास क्वेश्चन को सही करने की, ठीक है, क्योंकि फॉर्मूला बेस्ड चीजें जब शुरू होने जाती है तो वहां पर एक्यूरेसी बढ़ जाती है क्वेश्चन के सही होने की। अब प्रोवाइडेड आपकी कैलकुलेशन सही हो, ठीक है, इसमें कैलकुलेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। तो बेटा हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ठीक है। तो पहले हम टॉपिक्स की बात कर लें कि हमें टॉपिक्स कौन कौन से कवर अप करने हैं। तो पहले हमें पता करना है कि भाई probability distribution क्या है, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि भाई रैंडम वेरिएबल क्या होता है पहले, फिर हम बात करेंगे कि भाई probability distribution क्या होती है, फिर mean, variance and standard deviation क्या होता है एक रैंडम वेरिएबल का, फिर बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है, क्या कंडीशन होती है किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन के बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन बनने की, फिर उसमें हमारे पास मीन, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो मतलब कि मेन बात क्या है कि पहले probability distribution को समझो, फिर उसमें समझो कि भाई आपके पास मीन, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, फिर बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन को समझो और फिर उसमें mean, variance and standard deviation क्या है। बस यही आपके पास चार टॉपिक है और इसी के बेस पर आपके पास क्वेश्चन आएंगे। तो अगर मैं पहले probability distribution की बात करूं तो मैं सबसे पहले बात करूंगा एक रैंडम वेरिएबल की। तो अगर रैंडम वेरिएबल की बेटा अगर आप डेफिनेशन समझेंगे तो इसकी डेफिनेशन होती है हमारे पास कि ये हमारे पास एक फंक्शन की तरह होता है। ये किसकी तरह होता है? एक फंक्शन की तरह होता है। तो इट इज अ फंक्शन। अब बेटा फंक्शन है तो उसकी जरूर कोई ना कोई डोमेन और रेंज होगी। तो फंक्शन हुज डोमेन इज, उसकी डोमेन क्या होती है बेटा हमारे पास? Sample space. डोमेन क्या होती है? Sample space of random experiment, ठीक है, क्योंकि जो भी आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, ठीक है, और रैंडम एक्सपेरिमेंट का मतलब क्या हो गया कि उसमें हर एक आउटकम आने की जो प्रोबेबिलिटीज है वो इक्वल है, ठीक है। रैंडम चांसेस क्या है हमारे पास, वो इक्वल है, हर एक आपके पास चीजें और अपने आप आ सकती है। तो उसमें क्या होता है कि उसी का ही आपके पास क्या है, आप जो उसकी डोमेन है वो सैंपल स्पेस में से कुछ निकल के आएगा। जैसे सपोज करो कि अगर आपने डाई को थ्रो करा, ठीक है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ पर ध्यान समझना, आपने डाई को थ्रो करा, ठीक है, और आप, आपने डाई को थ्रो करा दो बारी, आपने डाई को थ्रो करा दो बारी, ठीक है, क्या probability है कि आपके पास सिक्स आए? क्या probability है? अब आपको मतलब कि रैंडम वेरिएबल बनाना है कि वो सिक्स के लिए, तो मतलब जब आपने दो बार डाई फेंकी तो या तो दोनों में से एक भी बार सिक्स नहीं आएगा, तो यानी कि हमारे पास रैंडम वेरिएबल एक्स की वैल्यू क्या हो गई, जीरो, बिकॉज एक भी बार सिक्स नहीं आया, या तो एक बार सिक्स आएगा मतलब किसी एक डाई पर सिक्स आएगा, तो रैंडम वेरिएबल एक्स की वैल्यू कितनी होगी फिर वन, या फिर हमारे पास आपके पास जो है वो दोनों डाई पर सिक्स आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, टू। तो यानी कि हमारे पास जो एक्स है वो उसकी वैल्यूज क्या रही, zero one two. बट डोमेन क्या है उसकी, वो आया कहां से है, सैंपल स्पेस से। वो आया कहां से, सैंपल स्पेस से। भी सैंपल स्पेस में सिक्स कितनी बार आ सकता है, या तो एक बार आएगा, या तो दो बार आएगा, या तो एक भी बार नहीं आएगा, उसके ऊपर डिपेंडेंट है। एंड उसकी जो रेंज होगी, रेंज क्या होती है इसका मतलब जो उसका आंसर आएगा, जैसे हमने ये लिख रहे हैं zero one two, range is subset of real numbers, range is subset of real numbers, मतलब जैसे ये जीरो वन टू है तो यहां पर कोई भी रियल नंबर आ सकता है, फ्रैक्शन में भी आ सकता है, पॉजिटिव भी आ सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है, जीरो तो आ ही रहा है, ठीक है। तो यानी कि ध्यान रखना है कि जो हमारे पास एक्स का आउटकम आता है, हम लिखते हैं भाई एक्स का आउटकम मतलब कि एक्स की जो वैल्यूज बनती है हमारे पास, ठीक है, वो हमारे पास एक रियल नंबर के फॉर्मेट में बनती है, ठीक है। तो वो डेसिमल में भी हो सकता है, पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आपने बहुत सारे क्वेश्चन class 12th में देखे हैं जहां पर एक्स नेगेटिव हो जाता था, ठीक है। जैसे वो एक आपका वाला क्वेश्चन था कि मैन प्लेज अ गेम जिसमें अगर सिक्स आ जाता है तो उसको वन रुपी मिलता है, बट अगर नहीं आए तो वन पॉइंट फाइव रुपीज हार जाता है।
ठीक है, तो अगर आपने उसने तीन बार थ्रो करा तो क्या probability है या फिर क्या मीन आता है अमाउंट का, पॉसिबल अमाउंट का जो वो हार सकता है। ठीक है, तो उसके हिसाब से उसमें आपने कैलकुलेशन करी थी तो वहां पर नेगेटिव भी आता था। तो ये तो हो गया बेटा रैंडम वेरिएबल हमारे पास। अब इन्हीं रैंडम वेरिएबल के लिए जो पॉसिबल वैल्यूज आई हैं हमारे पास एक्स के लिए, जो प्रोबेबिलिटीज डिस्ट्रीब्यूट होती हैं, उनको बोला जाता है probability distribution. कैसे, एक एग्जांपल के से बहुत बेहतर तरीके से क्लियर होगा। एक एग्जांपल लिखते हैं हम लोग, क्या कॉइन is tossed twice, एक कॉइन को क्या करा गया बेटा, दो बार टॉस करा गया। तो जो सैंपल स्पेस है वो तो हमारे को पता है क्या बनेगा, या तो हेड हेड आएगा, या हेड टेल आएगा, या टेल हेड आएगा, या टेल टेल आएगा। ये हमारे पास बेटा उसका सैंपल स्पेस बनेगा। अब हम बोल रहे हैं कि जो हमारे पास रैंडम वेरिएबल है एक, वो क्या है, वो क्या डिनोट कर रहा है, रैंडम वेरिएबल क्या है हमारे पास इस बार, रैंडम वेरिएबल है एक्स, वो क्या है डिनोट कर रहा है, वो डिनोट कर रहा है आपको नंबर ऑफ हेड्स, because हर एक एक्सपेरिमेंट के लिए जो रैंडम वेरिएबल है वो अलग अलग हो सकता है। ठीक है, जैसे इस वाले रैंडम वेरिएबल एक्सपेरिमेंट के लिए जिसमें आपने दो कॉइन को टॉस करा है, उस एक्सपेरिमेंट के अंदर हमने जो रैंडम वेरिएबल लिया है वो हेड्स के बारे में लिया है। अब हेड्स क्या क्या आ सकते हैं हमारे पास, तो यहां से हमारे को मिलेगी पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स। तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स क्या हुआ कि भाई अगर आपने दो बार कॉइन को टॉस करा है तो हेड कितनी बार आ सकता है, तो हम सैंपल स्पेस से ही बनाएंगे क्योंकि उसकी डोमेन सैंपल स्पेस है। तो या तो दोनों बार हेड आ सकता है, तो मतलब एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है टू। ठीक है, कि भाई पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स की हेड आए, एक्स क्या नोट कर रहा है कि कितनी बार हेड आया, तो जब हेड हेड आया तो मतलब दो बार हेड आया। या तो हेड टेल आएगा या तो टेल हेड आएगा, यानी दोनों केसेस में हेड कितनी बार आ सकता है, वन टाइम। या तो हमारे पास टेल टेल आएगा कि हेड एक भी बार नहीं आया। तो यानी ये हमारी रैंडम वेरिएबल जो था उसकी वैल्यूज होगी टू, वन या जीरो, जो क्या रिप्रेजेंट करती है कि अगर x zero है तो मींस कि एक भी बार हेड नहीं आया, कि x one है तो उसका मतलब सिर्फ एक बार ही हेड आया, चाहे वो टेल हेड की फॉर्म में हो चाहे वो हेड टेल की फॉर्म में हो। और अगर टू आया है तो that means हमारे पास बेटा दो बार हेड आया है, ठीक है, यानी कि वो एच एच की फॉर्म में। तो ये हमारे पास क्या होगी, ये पॉसिबल वैल्यूज होगी एक रैंडम वेरिएबल की। अब इन्हीं रैंडम वेरिएबल की जो होने की प्रोबेबिलिटीज है वो अगर हम फाइंड आउट कर लेंगे तो ये हमारा बन जाएगा probability distribution. कैसे, देखो जैसे कि भाई x की वैल्यू टू है, ठीक है, तो हमारे पास p of x equal to two क्या बनेगा, p of x equal to two, कि मतलब आपके पास जो x है यानी जो हेड है वो दो बारी आए हैं। हमें पता है बेटा चार में से सिर्फ एक बारी ऐसा है कि हेड दो बारी आ रहे हैं, तो उसकी probability होगी वन बाय फोर। इसी तरह से p of x equal to one का मतलब क्या हुआ कि क्या probability है कि जो नंबर ऑफ हेड्स हैं वो वन है, तो that means वो दो केसेस में है कि या तो टेल हेड आए या तो हेड टेल आए, तो उसकी probability होगी टू बाय फोर। और फिर क्या probability है कि भी हेड एक भी बार नहीं आ रहा, तो वो भी सिर्फ एक ही केस में है टेल टेल, तो यानी इसकी probability क्या हो जाएगी हमारे पास वन बाय फोर। ठीक है बच्चे, अब ये हमारे पास probability आ गई। तो आपने, हमने क्या बोला कि जो probability है हेड आने की वो डिस्ट्रीब्यूट हो रही है ओवर 0 1 2, और ये उनकी probability है। तो इसको बोला जाता है probability distribution, जो हम एक टेबल की फॉर्मेट में लिखते हैं x और यहाँ पर p of x, कि अगर x की वैल्यू 0 थी तो हमारे पास उसकी probability है वन बाय फोर, x की वैल्यू 1 थी तो उसकी probability है टू बाय फोर, और x की वैल्यू 2 है तो उसकी probability है वन बाय फोर। तो उसको एक टेबल की फॉर्म में लिखा जाता है बेटा। तो इसको बोलते हैं हम लोग probability distribution टेबल, ठीक है। अब इस probability distribution टेबल की भी एक खास बात है, ठीक है, जो आपको कई सारे क्वेश्चंस में हेल्प करती है। वो क्या है कि इसमें जितनी भी ये प्रोबेबिलिटीज हैं हमारी छोटी वाली, जितनी भी हमारे पास छोटी वाली प्रोबेबिलिटीज हैं, छोटी वाली मतलब कि हर एक x की वैल्यू की जो probability है उनका जो सम होगा वो हमेशा इक्वल टू 1 होगा। तो यानी आप ये बात नोट करके रखें कि summation p of x equal to हमेशा क्या होगा, 1 होगा, ठीक है। समेशन पी ऑफ एक्स का मतलब कि इन सारे जो छोटे छोटे इवेंट्स हैं उनकी probability का सम हमेशा कितना होगा, 1 होगा। अगर 1 नहीं आ रहा तो that means आपने कहीं कुछ गलत कैलकुलेट करा है, ठीक है। तो इसलिए बड़ा बड़े ध्यान से समझ के आपको इसको नोट करना है, ठीक है, कि और कैलकुलेशन में बहुत जगह आपके काम आएगा और इसके हेल्प से बहुत सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व होंगे। क्लियर बेटा लोग? तो ये तो बेटा हो गया probability distribution का मतलब कि रैंडम वेरिएबल क्या है और probability distribution क्या होती है। तो that means नाम से ही पता लग रहा है कि distribution of probabilities, distribution of probabilities on various outcome, और वेरियस आउटकम को हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं रैंडम वेरिएबल से, ठीक है। और वो आउटकम्स में क्या है कि भाई कितने नंबर ऑफ आउटकम्स आए हैं, number of outcomes, total number of outcomes कितना नहीं, कि अगर हेड है तो हेड कितनी बार आया है, ठीक है। तो एक्स हमारे को आउटकम्स के क्या बता रहा है, number in the form of total outcomes नहीं बता रहा कि वो कितनी पॉसिबिलिटी के साथ आ सकता है कि वो एक बार आएगा, दो बार आएगा या तीन बार आएगा, ठीक है, या एक भी बार नहीं आएगा, इस तरह से। अब बेटा बात होती है हमारे पास कि मीन क्या होता है। तो सबसे पहले हमारे पास जो मीन का फॉर्मूला है वो देखते हैं। तो, अ, probability distribution में जो मीन का फॉर्मूला होता है वो होता है हमारे पास बेटा summation x into P of x, और बेटा मीन को ई ऑफ एक्स से भी डिनोट किया जाता है probability distribution के अंदर, ठीक है। और ई ऑफ एक्स को बोला जाता है, कई बार आपको मिल सकता है ये स्टेटमेंट एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स, ठीक है, या फिर इसको इस तरह से भी बोल सकते हैं एक्सपेक्टेड वैल्यू। तो expected value is same as mean, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है बेटा कि जैसे हमारे पास अगर कोई probability distribution टेबल है हमारे पास, जिसमें हमारे पास ये x है, ये p of x है, ठीक है। जैसे सपोज करो कि ये अगर वैल्यू है a और इसकी अगर ये वैल्यू है x1 और इसकी probability है p1, ये वैल्यू है x2, इसकी probability है p2, and so on चल रहा है कहां तक, xn तक और ये pn तक, ठीक है। जैसे कोई अगर हमारे पास probability distribution टेबल, तो मैंने ऐसे ही जनरल एग्जांपल लिया है। तो इसमें बेटा मीन का मतलब क्या है कि summation x into P x का मतलब क्या है कि पहले x1 को मल्टीप्लाई करेंगे p1 से, पहले वाले x की वैल्यू इंटू उसकी probability, फिर प्लस सेकंड x की वैल्यू इंटू उसकी probability, प्लस थर्ड x की वैल्यू इंटू उसकी probability, and so on till last वाले x की वैल्यू इंटू उसकी probability. तो ये मतलब होता है बेटा हमारे पास मीन का, ठीक है। फिर आता है हमारे पास नेक्स्ट चीज कि वेरिएंस क्या होता है, ठीक है। तो वेरिएंस को आप probability distribution के अंदर वेर एक्स से डिनोट करते हैं। इसका फॉर्मूला होता है summation of x square into P of x minus summation of x into P of x का होल स्क्वायर, ठीक है। ये तो हमारे पास मीन ही है, तो ये तो मीन का होल स्क्वायर हो गया, और ये है x square into P of x. तो अगर मैं इसका मतलब समझाऊं आपको पहले, तो इसका मतलब क्या है कि पहले x का स्क्वायर करो तो x one square into में उसकी probability, फिर प्लस दूसरे वाले x का स्क्वायर करो इंटू उसकी probability, ऐसे ही तीसरे वाले x का स्क्वायर करो इंटू उसकी probability, and so on till last वाले x का स्क्वायर करो इंटू उसकी probability. तो ये मतलब होता है इसका। और बेटा इसी चीज को, इसी चीज को ऐसे भी लिखा जाता है E of x square minus E of x का होल स्क्वायर। हमने अभी पढ़ा है कि ई ऑफ एक्स तो क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा, ई ऑफ एक्स क्या रिप्रेजेंट करता है एक्सपेक्टेड वैल्यू यानी कि मीन। तो वेरिएंस के अंदर E of x square use होता है, ठीक है, जिसकी वैल्यू होती है ये summation x square into P of x, ठीक है। तो आप ये इस तरह से याद कर सकते हैं कि जो ई ऑफ एक्स स्क्वायर है वो किसके इक्वल है, summation of x square into P of x के, because आपको क्वेश्चंस में ये रिजल्ट कई बार काम आता है, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। फिर बच गया हमारा वेरिएंस के बाद standard deviation. Standard deviation is simply root of variance, ठीक है। बस आपने ये याद रखना है कि स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होती है हमारे पास, रूट ऑफ वेरिएंस, ठीक है। तो जो भी आपके पास वेरिएंस आ रहा है उसका अंडर रूट कर दो, वो आपको मिल जाएगा स्टैंडर्ड डेविएशन, दैट्स इट। वो क्या मिल जाएगा आपको बेटा, स्टैंडर्ड डेविएशन। तो ये बेटा हमारे पास इंट्रोडक्शन हो गया किसका, probability distribution का। बाकी जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो इसको और डिटेल में समझेंगे। अब बात करते हैं बेटा हम लोग किसकी, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन की, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन की।
बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन की, ठीक है। हमारे पास क्या है? बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। इसको पूरा से कर देता हूं, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। अब बेटा कोई भी probability distribution हमारे पास बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन कब बनेगी, इसकी बात करते हैं, ठीक है। Any probability distribution will be called binomial distribution कब? पहली बात तो जो आपके पास कुछ कंडीशन है, ठीक है। पहली चीज कि जो क्वेश्चन होना चाहिए वो एक तो पहली बात तो विद रिप्लेसमेंट का होना चाहिए। क्वेश्चन किसका होना चाहिए बेटा? विद रिप्लेसमेंट का। और आपको ये बात याद रखनी है कि कॉइन हो गया या डाई हो गया, ये ऑलरेडी विद रिप्लेसमेंट के अंडर आते हैं, बिकॉज अगर आपने कॉइन एक बार टॉस करा है तो उसके टोटल आउटकम जितने भी हैं दो, ठीक है, आप दूसरी बार टॉस करोगे वो थोड़ा ना चेंज हो जाएंगे, ठीक है। कॉइन में और डाई में जो हमेशा टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स रहते हैं वो क्या रहते हैं? सेम रहते हैं। विदाउट रिप्लेसमेंट में क्या होता है कि जैसे सपोज करो आपने दस बॉल्स है, एक बॉल निकाली और उसको साइड में रख दिया, ठीक है, वापस रिप्लेस नहीं करा, तो अब नेक्स्ट मेरी जो बॉल उठाने के लिए मेरे पास अब जो टोटल आउटकम्स है वो नाइन रह जाएंगे, तो वो आपके पास चेंज हो गया वहां पर, वो होता है विदाउट रिप्लेसमेंट। विद रिप्लेसमेंट में टोटल आउटकम्स हमेशा हर लेवल पर सेम रहते हैं, ठीक है। ये हो गया any probability distribution will be called binomial distribution. कब? जब एक तो पहले तो विद रिप्लेसमेंट का होना चाहिए क्वेश्चन। सबसे पहले जो एन है हमारे पास वो क्या होना चाहिए? फाइनाइट होना चाहिए, ठीक है। फाइनाइट मतलब ये नहीं कि भी एन ही इंफिनिटी तक जा रहा है। और हमारे पास कि उसमें जो आपके पास probability है वो एक्सप्रेस होनी चाहिए किस फॉर्म में? सक्सेस और फेलियर की फॉर्म में। सक्सेस को हम डिनोट करते हैं पी से और फेलियर को डिनोट करते हैं हम लोग क्यू से। जो probability है वो डायरेक्टली एक्सप्रेस होनी चाहिए सिर्फ दो आउटकम्स में, या तो सक्सेस या तो फेलियर, ठीक है। probability एक्सप्रेस किसमें? इन टर्म्स ऑफ आउटकम्स, ठीक है। जैसे अगर आपने क्या करा कि probability distribution निकालनी है वही नंबर ऑफ हेड्स की, ठीक है, जैसे हमने बात की थी नंबर ऑफ हेड्स की, तो या तो हेड आएगा या तो हेड नहीं आएगा, ठीक है, यही होगा, हेड या तो आएगा या तो हेड नहीं आएगा। हाँ, एक बार ही आएगा, दो बार ही आएगा, या एक भी बार नहीं आएगा, वो बात अलग है। पर अगर सिर्फ हेड को देखा जाए तो हेड को आप बोल सकते हो कि भाई हेड या तो आएगा या तो नहीं आएगा, ठीक है। ऐसी अगर डाई की बात करें हम लोग तो आपके पास अगर डाई में आपको थ्रो करा गया है और आप सिक्स आने की बात कर रहे हो तो या तो सिक्स आएगा या तो सिक्स नहीं आएगा, क्लियर आउटकम है, ठीक है, और दो ही है, ठीक है। तो इसमें आपको याद रखना बेटा इस तरह से। और यहाँ पर बेटा जो हम लोग ये पी और क्यू की बात कर रहे हैं वो हम लोग क्या कर, किसके लिए बात कर रहे हैं? फॉर ईच ट्रायल, पूरे सैंपल स्पेस के नहीं, फॉर ईच ट्रायल, हर एक ट्रायल के लिए, ठीक है, हर एक ट्रायल के लिए, ठीक है, हर एक कोई एक्टिविटी आप कर रहे हो उसके लिए। और यहाँ पर आपको याद रखना है कि आपके पास जो, अ, each trial should be independent, of each other. हर एक ट्रायल क्या होना चाहिए, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ठीक है। इंडिपेंडेंट का मतलब आपको पता है, ठीक है। और दूसरा कि वैल्यू ऑफ जो पी है, अगर पी की बात करें तो साथ में Q, small p and Q, value of, value of small p and Q must remain same throughout trial, through different trial. ठीक है, अगर आप अलग-अलग ट्रायल की बात कर रहे हैं, जैसे सपोज करो एक बार आपने कॉइन फेंक दिया, अ, दो कॉइन को फेंक दिया, एक बार आप नंबर ऑफ हेड्स के लिए probability distribution देख रहे हो, ठीक है, फिर आप नंबर ऑफ टेल्स के लिए probability distribution देख रहे हो, तो इसमें जो स्मॉल पी है और क्यू है उनकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, तब भी आपके पास वो क्या रहेगी, अगर आप उसके लिए देख रहे हो हेड के लिए तो भी वन बाई टू है, टेल के देखोगे तो भी क्या रहेगी, वन बाई टू ही रहेगी पी। तो उस हिसाब से आपके पास वो देखना है आपको कि वो चेंज ना हो। क्लियर बेटा? चलिए, तो ये बेटा कुछ कंडीशन है, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो हम उसको बोलते हैं बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है। तो जनरली हम लोग यही चलते हैं कि भाई विद रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है और probability distribution है तो उसको बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन बना दो, ठीक है। आप इसको दिमाग में रख के चल सकते हो इजी वे में कि आपके पास probability distribution है और क्या है, विद रिप्लेसमेंट वाला क्वेश्चन है, तो मतलब वो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन से हो जाएगा। या फिर कॉइन और डाई वाला क्वेश्चन है probability distribution के अंदर, तो उसको भी आप बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर बोल सकते हो। क्यों? क्योंकि वो सारी कंडीशंस फुलफिल कर ही देता है। अब बात आती है कि इसमें जो पैरामीटर है वो कैसे कैलकुलेट करना है। सबसे पहले हमारे पास अगर एन क्या है हमारे पास, total number of trials, total number of trials. अब यहाँ पर ट्रायल्स का मतलब क्या हो गया कि जैसे अगर आपने टॉस करा है कॉइन को चार बारी तो एन फोर हो गया, डाई को दो बारी थ्रो करा है तो एन टू हो गया, ठीक है। आपने दो डाई एक साथ थ्रो करी है तो भी एन टू है, चार कॉइन एक साथ थ्रो करे तो एन चार ही है, ठीक है। Then आपके पास अगर आपकी बैग है उसमें बहुत सारी बॉल्स हैं, उसमें से अगर आपने फाइव बॉल्स का सैंपल लिया है तो एन फाइव हो जाएगा। आपके पास कार्ड्स हैं फिफ्टी टू, उसमें से आपने फोर कार्ड्स ड्रॉ करे तो एन फोर हो जाएगा। तो एन हो गया टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स। फिर स्मॉल पी क्या होता है बेटा हमारे पास, it is probability of success in a trial. इसका मतलब क्या हुआ हमारे पास, सपोज करो ये क्यू हो जाएगा probability of failure in a trial. तो यानी ये होता है हमेशा वन माइनस पी, और एक रूल हमेशा आपको याद रखना है कि पी प्लस क्यू हमेशा वन के इक्वल होता है। पी प्लस क्यू किसके इक्वल होता है हमेशा वन के, बिकॉज किसी भी ट्रायल के लिए उसके सक्सेस और फेलियर की probability का सम हमेशा क्या रहेगा, वन रहेगा, ठीक है। तो एक बार आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे probability of success in a trial, जो स्मॉल पी और स्मॉल क्यू है वो उस ट्रायल के लिए हमारे पास probability है। जैसे अगर मैं हेड्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है, कॉइन्स के उसमें, तो भाई हेड की probability सिंगल केस में, सिंगल ट्रायल, मतलब कि अगर आपके पास हेड एक बार ही टॉस करा जाता है तो आपके पास उसकी probability क्या होती है, वन बाई टू। तो वो और क्यू क्या हो जाएगा, ना आने की probability, तो वो वन बाई टू। ऐसे अगर मैं बात करूं कि मैंने अगर <clears throat> डाई फेंकी है और मैं सिक्स के आने की बात करूँ, चाहे डाई मैंने तीन बार ही फेंकी है, बट अगर मैं सिक्स आने की बात कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ सिंगल केस में, सिंगल ट्रायल में अगर सिक्स आ रहा है हमारे पास तो उसकी probability क्या होगी, सिक्स आने की probability one by six and नहीं आने की probability फाइव बाय सिक्स, तो वो पी और क्यू की वैल्यू बन जाएगी। आप थ्रो जितनी मर्जी बात करो, ठीक है, बट सिंगल ट्रायल में आपके पास आने की जो प्रोबेबिलिटीज होती है उसको हम लोग स्मॉल पी और क्यू से डिनोट करते हैं। एक बैग है जिसके अंदर बहुत सारी डिफेक्टिव बॉल्स हैं या फिर डिफेक्टिव बल्ब्स हैं या फिर डिफेक्टिव पेन्स हैं, ठीक है, उसमें से आपने दस पेन निकाले हैं, ठीक है, और आप जो probability distribution है वो भी आप फाइंड आउट कर रहे हो डिफेक्टिव आइटम्स के लिए, ठीक है, और दस आपने पेन निकालने हैं, तो उसमें आपको बताना है कि भाई आपके पास क्या मीन होगा डिफेक्टिव आइटम्स का। तो वहां पर भी जो बेटा आपके पास स्मॉल पी रहेगा, अगर विद रिप्लेसमेंट है स्मॉल पी रहेगा, वो क्या है कि अगर आपके पास एक पेन उठाया जाता तो उसके डिफेक्टिव होने की probability क्या थी। तो सिंगल ट्रायल के केस में बेटा आप लोग स्मॉल पी और क्यू को क्या डिफाइन करते हो यहाँ पर, ठीक है। तो ये पी क्यू आ गया हमारे पास, तो हमारे पास P of X equal to R success, मतलब कि जैसे अगर आपने वही, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूं आपको कि आपने दस पेन उठाए, अब उन दस पेन में से दो डिफेक्टिव हैं, ठीक है, आपने दस पेन उठाए उसमें से दो डिफेक्टिव है, उसकी probability क्या होगी, चार डिफेक्टिव है उसकी probability क्या होगी। तो ये हो गया P of X equal to R success. R मतलब जितने की आपसे पूछी गई है। इसका फॉर्मूला हम लोग बर्नौली ट्रायल के फॉर्मूले से देते हैं, जो आपने पढ़ा हुआ अच्छे से बेटा class 12th में, ठीक है, बट हम यहाँ पर उसको फॉर्मूले के नाम से नहीं, हम लोग बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के नाम से उसको डिनोट कर रहे हैं, बस, और कुछ फर्क नहीं है। तो NCR Q raise to power N minus R into P raise to power R. याद रखो बेटा हमेशा कि जो क्यू की पावर है वो क्या रहेगी, इन दोनों का डिफरेंस, और पी की पावर क्या रहेगी, आर। ये आपको बस हमेशा याद रखना है, ठीक है। और कॉम्बिनेशन के लिए कुछ बेसिक आपको रूल याद रखने हैं बेटा कि एन सी जीरो हमेशा इक्वल होगा एन सी एन के, और वो इक्वल होगा वन। मतलब सी के सबस्क्रिप्ट में जीरो हो या ये दोनों इक्वल हो, रिजल्ट हमेशा एन होगा, रिजल्ट हमेशा वन होगा। फिर एन सी वन हो या इन दोनों का डिफरेंस वन हो, रिजल्ट हमेशा एन रहेगा। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट हैं जो आपको बेटा कैलकुलेशन में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे, तो इनको बड़ा ध्यान से समझना। और कुछ आपके पास बेटा डायरेक्टली कई बार आपको डिस्ट्रीब्यूशन बनाने के लिए अगर आ जाए तो आपको पूरा सॉल्व नहीं करना पड़ेगा, तो उसके लिए आप देखो कि अगर आपके पास एन वन है, ठीक है, तो आपके पास जो probability distribution है वो क्या बनेगा बेटा हमारे पास, एक बनेगा P of X equal to zero और बनेगा P of X equal to one. अगर एन वन है तो ये दो ही बनेंगे, और ये होगा आपके पास क्यू और ये होगा आपके पास पी, ठीक है, सिंपल है, ये होगा क्यू, ये होगा पी। बट अगर एन टू है मैं इस तरह से बेटा आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ। तो ये x की वैल्यू जीरो वन टू बनेगी, जीरो की वैल्यू होगी आपके पास क्यू स्क्वायर, वन की probability होगी टू पी क्यू और टू की probability होगी पी स्क्वायर। ठीक है, आप इस फॉर्मूले से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, अगर एन टू है तो अगर आपसे P of x equal to zero पूछा है तो पहले आप आर की जगह पे जीरो डाल के पूरा सॉल्व करोगे, बट ये मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ। इसी तरह से अगर एन थ्री है हमारे पास तो एक्स की वैल्यू जीरो वन टू थ्री हो सकती है और ये हमारे पास probability क्या होगी, ये होगा क्यू क्यूब, ये होगा three Q square P, three Q P square और इसके लिए पी क्यू। ऐसे बेटा फोर तक याद रखो, फाइव ऑनवर्ड्स आए तो आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा, वो ज़्यादा समझदारी है। जीरो वन टू थ्री ठीक और फोर, और उसकी probability ये क्या है हमारे पास, Q raise to power four, four Q cube P, six Q square P square, four Q P cube और ये P raise to power four. ठीक है, ये आप शॉर्टकट बेटा याद रख सकते हो। ठीक है, हमें ये वाला क्लियर नजर नहीं आ रहा है तो मैं इसको दोबारा लिख देता हूँ कि अगर एन फोर है तो x की वैल्यू जीरो वन टू थ्री फोर कुछ भी हो सकती है और probability जीरो होगी q raise to power four, फिर फोर क्यू क्यूब पी, फिर six Q square P square, ये हो जाएगा फोर क्यू पी क्यूब और ये P raise to power four. ठीक है, तो आप ये बड़ा शॉर्टकट्स यूज कर सकते हो। तो ये तो होगी बेटा बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन की बात। अब बात करेंगे किसकी, मीन वगैरह की, है ना। तो अगेन जो मीन है बेटा हमारे पास, ठीक है, जिसको हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं, यहाँ पर कई जगह पर आप इसको एक्स बार भी डिनोट करोगे, बट probability distribution में हम लोग कहते हैं कि ई ऑफ एक्स से डिनोट करते हैं, यहाँ पर हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं। वो होता है हमारे पास एन इंटू पी के इक्वल। बहुत सिंपल सा formula, N into P, that's it. फिर जो वेरिएंस होता है हमारे पास यहाँ पर, वेरिएंस को हम लोग सिग्मा स्क्वायर से नोट करते हैं यहाँ पर, और उसका फॉर्मूला होता है एन पी क्यू। ठीक है बेटा, ये सिंबल होता है सिग्मा का, ये होता है आपके पास जैसे कैपिटल सिग्मा और ये होता है स्मॉल सिग्मा। ठीक है, तो ग्रीक लेटर्स है, कैपिटल और स्मॉल होता है उसमें, बट इसका नाम भी सिग्मा ही है, जो हिंदी में ना होता है ना उसकी तरह लिखा जाता है ये एन पी क्यू। ठीक है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला है वेरिएंस निकालने का, इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है जितना आप उसमें करोगे probability distribution में। और जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो आपको उसका फॉर्मूला पता है, वो अंडर रूट ऑफ वेरिएंस होती है, तो आप उसको बोल सकते हो it is under root of N into P into Q. ठीक है, तो ये बेटा हमारे पास फॉर्मूले हो गए किसके, mean variance and standard deviation के इन बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। तो हमने बेटा बर्नौली, आप इसमें बेटा फॉर्मूले को कई बार अगर आप नाम भूल जाओ तो इसको आप फॉर्मूले को आप बर्नौलीज ट्रायल भी बोलते हैं, ठीक है, या फिर इसको बोल सकते हैं कि बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में जो फॉर्मूला यूज होता है probability कैलकुलेट करने का वो ये होता है। ठीक है बच्चे लोग, तो बेटा ये सारे फॉर्मूलेज हो गए हमारे पास। अब इसके साथ बेटा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ध्यान से समझने सारे क्वेश्चंस आपने। ठीक है, टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस रखे हैं यहाँ पर, बट अलग-अलग वैरायटी कवर अप कर रहे हैं, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन कवर अप कर रहे हैं। थ्योरी इसमें इतनी ही है, तो इसी के बेस पर बस आपके पास अब क्वेश्चन आने हैं। ठीक है, तो ध्यान से सबने समझने और अच्छे से करने हैं क्वेश्चंस को। क्लियर बेटा, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब बेटा क्वेश्चन देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि if the probability distribution of a random variable x is this, तो आपको बेटा ये probability distribution दे रखी है, ठीक है, और आपसे क्वेश्चन में पूछा है कि then the value of p of x greater than two आपसे पूछी है। तो सबसे पहले p of x greater than two का मतलब हुआ कि आपके पास रैंडम वेरिएबल जब टू से बड़ी वैल्यू होगी तो आपके पास जो भी प्रोबेबिलिटीज का सम आएगा वो आपको बताना है। तो टू से बड़ा हमारे पास रैंडम वेरिएबल की वैल्यू हो सकती है थ्री, फिर हमारे पास फोर हो सकती है और फाइव हो सकती है। ठीक है, अब अगर आप p of x equal to three देखेंगे तो उस पर हमारी जो probability है वो है थ्री के। सिमिलरली बेटा p of x equal to four के लिए जो probability है वो भी थ्री के है, और p of x equal to five के लिए जो probability है हमारे पास वो के है। ठीक है ना, तो इनको जब मैंने ऐड करा तो ये आ गया मेरे पास सेवन के। बट अब पूरा आंसर निकालने के लिए मुझे के की वैल्यू चाहिए। ठीक है, अब के की वैल्यू कहाँ से मिले, तो उसके लिए हमने क्या करा, हमने एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट यूज करा कि भाई जितने भी रैंडम वेरिएबल हैं उनकी जो probability होती है, उनका जो सम होता है, उनका क्या होता है, जो सम होता है that is equal to one. तो आप इसको ऐसे बोल सकते हैं कि that means कि जो summation of p of x है वो इक्वल टू हमेशा किसके इक्वल होता है, वन के। तो यानी इन सब का सम कितना आएगा हमारे पास वन। तो इन सब का सम कितना आ गया, थ्री के, सिक्स के, नाइन के और टेन के। तो इसका मतलब टेन के इक्वल आ गया वन के, तो के आ गया वन बाय टेन के। इसको यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो हमारे पास जो रिक्वायर्ड आंसर है वो आ गया जी सेवन बाय टेन। तो यानी कि मेरे पास जो ऑप्शन डी है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्लियर बच्चे? तो यहाँ पर आपके दो कॉन्सेप्ट यूज हो गए, कौन से, कि एक तो अगर p of x greater than two है तो उसका मतलब क्या हुआ, और कि आपके पास सभी एलिमेंट्री इवेंट जो आप बोल सकते हो कि रैंडम वेरिएबल के लिए एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज हैं उनकी, वो हमेशा उनका सम वन देगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारे पास कि the probability distribution of a random variable x is. इस बार भी आपको बेटा probability distribution दे रखा है और इस बार क्या फाइंड आउट करने के लिए बोला है आपको, वेरिएंस ऑफ एक्स। इस बार क्या बोला बच्चे फाइंड आउट करने के लिए, वेरिएंस। तो वेरिएंस के लिए डायरेक्ट फॉर्मूला है बेटा हमारे पास, ठीक है ना। वेरिएंस का फॉर्मूला भी क्या पढ़ा था हमने, it is summation of x square into p of x minus में Summation of x into P of x का होल स्क्वायर, ठीक है। ये हमारे पास बेटा डायरेक्ट एक्सपेंडेड फॉर्मूला है। इसका एक फॉर्मूला आप और पढ़ते हो इस फॉर्म में कि जो वेरिएंस ऑफ एक्स होता है वो किसके इक्वल होता है, E of x square minus E of x का होल स्क्वायर, ठीक है। अगर एक्सपेक्टेशन की टर्म्स पे पढ़ रहे हो तो आपके पास ये फॉर्मूला भी रहता है, तो दोनों आपको याद होने चाहिए। तो ये आएगा बेटा हमारे पास पहले summation x square into P x का मतलब क्या होगा कि पहले जो भी एक्स है उसका स्क्वायर करो और मल्टीप्लाई करो उसकी probability उसके साथ, तो एक्स का स्क्वायर इंटू उसकी probability, फिर प्लस क्योंकि समेशन है नेक्स्ट एक्स का स्क्वायर इंटू उसकी probability, फिर प्लस नेक्स्ट एक्स का स्क्वायर इंटू उसकी probability एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास। फिर minus summation of x into P x का मतलब कि भाई एक्स को मल्टीप्लाई करो उसकी probability से, फिर नेक्स्ट एक्स को मल्टीप्लाई करो उसकी probability से, प्लस नेक्स्ट को मल्टीप्लाई करो उसकी probability से एंड सो ऑन, ठीक है। और इस पूरे का होल स्क्वायर। अब आपके पास सिंपल कैलकुलेशन है, उसको आपने ध्यान से करना है। तो इस फर्स्ट ब्रैकेट में बेटा एलसीएम आ गया हमारे पास एट, तो ये जीरो स्क्वायर मतलब जीरो, वन स्क्वायर मतलब वन, टू स्क्वायर मतलब फोर और थ्री स्क्वायर मतलब नाइन, बट क्योंकि यहाँ पर टू है तो ऊपर फोर मल्टीप्लाई हो जाएगा एलसीएम लेने के बाद। सिमिलरली बेटा ये काम यहाँ पर भी हुआ, यहाँ पर एट है, जीरो है तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, वन टू और इधर थ्री, ये, ये वन बाई टू है, सॉरी हाँ यहाँ पे बेटा वन बाई टू था, मैंने यहाँ पे कॉपी गलत कर दिया था। फिर देखा थ्री इंटू फोर और पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलेगा कितना, चार और एक पाँच, और नाइन फोर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और five, forty one by eight, minus में ये हो गया दो और एक तीन, चार और तीन बारह और तीन पंद्रह, तो फिफ्टीन बाई एट का होल स्क्वायर। इसी को कैलकुलेट कर लो तो ये आ जाएगा forty one by eight minus में two twenty five by sixty four. इसका एलसीएम लिया तो बेटा सिक्सटी फोर आ गया, यहाँ पर एट है तो ऊपर भी आप एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, एट वन सा एट, एट फोर सा थर्टी टू। अब इसको माइनस कर दो तो ये आ जाएगा three zero one by sixty four, ठीक है। तो सारा कैलकुलेशन बेस्ड और मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है कि आपको वेरिएंस का फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो one zero three by sixty four यानी ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो बेटा फॉर्मूला याद रखना है आपने, ठीक है, और आपको कैलकुलेशन फास्ट रखनी है, दैट्स इट। इस क्वेश्चन की सिर्फ इतनी सी ही रिक्वायरमेंट थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेटा आपको अगेन आपको एक टेबल दे रखा है, इस बार आपसे वैल्यू जो पूछी गई है वो है P of x greater than zero but less than five. तो इसका मतलब क्या है कि बिटवीन जीरो एंड फाइव है, तो एक्स क्या है, बिटवीन जीरो एंड फाइव है। अब बिटवीन का मतलब बेटा हमारे को बहुत अच्छे से पता है कि उसमें ना तो जीरो होगा ना तो फाइव होगा, बट जीरो से फाइव के बीच में जितने भी रैंडम वेरिएबल्स हैं उनकी प्रोबेबिलिटीज चाहिए आपको।
तो इसका मतलब हो गया स्टार्ट होगा कहां से, वन से, फिर P of x equal to two से, फिर P of x equal to three भी चाहिए होगा, और कहां तक, P of x equal to four तक, because five included नहीं है, because between है, ठीक है। वैसे भी आप देख सकते हो यहाँ पर इक्वल टू का साइन नहीं है तो समझ में आ जाएगा। अब x इक्वल टू वन के लिए probability है k, x equal to two के लिए probability है two k, x equal to three के लिए probability टू के है और फोर के लिए है थ्री के। इन सबको ऐड करोगे तो ये three k plus two k, five k plus three k, ये आ गया बेटा हमारे पास एट के। सेम प्रॉब्लम कि आपको पहले क्या चाहिए, के की वैल्यू, उसके लिए हमारे को पता है, अगेन वही रूल यूज करेंगे कि जो summation of P of x है वो इक्वल टू वन होना चाहिए। तो इन सबको ऐड कर देते हैं जी, थ्री के, फाइव के, एट के और ये, ये के, तो ये हो गया जी नाइन के प्लस के स्क्वायर वाली term, k square plus two k square, three k square plus seven k square, तो ten k square equal to one आ गया, है ना। अब एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है ये, ten k square plus nine k minus one equal to zero, तो उसकी मिडल स्प्लिटिंग कर देते हैं, तो फैक्टर्स भी साफ दिखाई दे रहे हैं टेन और वन, तो ये आ गया प्लस टेन के और माइनस के, पेयरिंग करी बेटा हमने, पहले वैसे टेन के कॉमन आ गया, बचा क्या के प्लस वन, इन दोनों में से माइनस वन कॉमन आया, बचा के प्लस वन, फिर इन दोनों में से के प्लस वन कॉमन आ गया, बचा ten k minus one equal to zero. तो या तो k equal to minus one, but ये क्या हो जाएगा रिजेक्ट, because के क्या है यहाँ पर हमारे पास probability है और किसी की भी probability कभी नेगेटिव नहीं हो सकती, तो ये रिजेक्ट हो गया। और दूसरी हमारी के की वैल्यू आ गई वन बाय टेन, ये हमारी एक्सेप्ट होगी, ठीक है, क्योंकि ये वन बाय टेन probability हो सकती है किसी की। तो ये वैल्यू बेटा जब आपने यहाँ पर सब्सटीट्यूट करी तो आपका आंसर आ गया एट इंटू वन बाई टेन, टू फोर ज़ा टू फाइव ज़ा, यानी आपका आंसर आ गया फोर बाय फाइव। तो अगर मैं ऑप्शन में देखूं तो ऑप्शन डी मेरे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, ठीक है बेटा। तो सिंपल वही क्वेश्चन था कि पहले आपको, अ, जो probability पूछी है वो पता होनी चाहिए कि क्या पूछी है, और फिर जो आपका समेशन वाला फॉर्मूला है कि भाई इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटीज का सम हमेशा वन आए। क्लियर बच्चे, इसको ध्यान से समझ के नोट कर लीजिए। अब आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन बोला बेटा कि two numbers are selected at random without replacement. ध्यान रखना बोला क्या है, without replacement from the first three positive integers. तो जी फर्स्ट थ्री पॉजिटिव इंटीजर्स कौन से होते हैं, वन टू थ्री। अब इन तीनों में से कोई दो नंबर सिलेक्ट करे गए हैं, ठीक है, विदाउट रिप्लेसमेंट, तो वो नंबर क्या हो सकते हैं भाई, वो या तो वन एंड टू हो सकते हैं, वो या तो नंबर वन एंड थ्री हो सकते हैं, वो या तो नंबर टू एंड थ्री हो सकते हैं। तो अगर विदाउट रिप्लेसमेंट आपको सेलेक्ट करना है तो बस ये तीन ही ऑप्शन है हमारे पास, बिकॉज ना वन वन कर सकते हैं, ना टू टू कर सकते हैं, ना थ्री थ्री कर सकते हैं, बिकॉज विदाउट रिप्लेसमेंट है। तो वन थ्री हो सकता है, वन टू हो सकता है और टू थ्री हो सकता है, इन दोनों में से ही कोई आपके पास नंबर होंगे, ठीक है। तो let capital X denotes the larger of the two integer. अब एक्स क्या है, जो नंबर आपने जो दो नंबर चूज करे हैं उसमें से बड़ा नंबर है। तो यहां पर हमारे पास आ जाएगा इससे हमारे पास कि जो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स है, पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स है वो क्या आ जाएगी कि अगर मैं वन एंड टू चूज करता हूं तो लार्जर नंबर कौन आएगा जी, टू। अगर मैं वन एंड थ्री चूज करता हूं तो लार्जर नंबर कौन आएगा, थ्री। अगर मैं टू एंड थ्री चूज करता हूं तो लार्जर नंबर कौन आएगा, अगेन थ्री ही आएगा, तो उसको एक ही बार लिखा जाएगा। तो मतलब एक्स की वैल्यू या तो टू हो सकती है या तो थ्री हो सकती है। Then the probability distribution of X, तो आपको इसी की probability distribution बतानी है। तो बहुत सिंपल हो जाएगा। अब भाई हमारे पास टू कब आया है, सिर्फ एक ही केस में आया है, इसमें से लार्जर नंबर कौन निकल के आया है, टू। तो यानी सिर्फ एक ही केस में आउट ऑफ थ्री, तो इसकी probability होगी वन बाय थ्री। अब लार्जर नंबर थ्री किस किसमें आया है, एक इसमें आया है और एक इसमें आया है, तो यानी दो केसेस में आपके पास आया है, तो इसकी probability क्या हो गई, टू बाय थ्री। मैच करते हैं ऑप्शन से, तो आपके पास ऑप्शन ए ही आपके पास डायरेक्ट मैच हो रहा है, आगे देखने की जरूरत ही नहीं है। क्लियर बेटा? तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन था ये। अब आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ठीक है। ये बेटा इस टाइप के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बड़ा ध्यान से समझना है आपको। क्या random variable x takes the values of zero one two three, ये मतलब पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स होगी आपके पास, और आपको दे रखा है कि इसका जो मीन है वो है वन पॉइंट थ्री, ठीक है। तो ध्यान से समझना, मीन का मतलब हो गया कि summation x into P of x आपको दे रखा है वन पॉइंट थ्री। फिर आपको दे रखा है कि जो P of x equal to three है वो इक्वल है twice of P of x equal to one, और फिर आपको दे रखा है कि जो P of x equal to two है वो है जीरो पॉइंट थ्री। तो बताओ जी P of x equal to zero की वैल्यू क्या आएगी। तो ये मेरा क्वेश्चन का टारगेट है, ठीक है। उसके लिए इतनी सारी इंफॉर्मेशन मुझे ऑलरेडी दे रखी है। तो ध्यान समझेंगे बेटा करना क्या है हमारे को यहाँ पर। सबसे पहले मीन हमारे पास क्या है, वन पॉइंट थ्री है, तो इसका क्या मतलब हो गया कि भाई zero into P of x equal to zero plus one into P of x equal to one plus two into P of x equal to two, और थ्री तक है हमारे पास एक्स की पॉसिबल वैल्यू। तो इन सब का जो सम है हमारे पास वो वन पॉइंट थ्री आएगा, ठीक है। मीन का फॉर्मूला लगा दिया हमने। अब पहले वाला तो जीरो ही हो गया, P of x equal to one हमें नहीं पता कितना है, two into P of x equal to two आपको क्वेश्चन में दे रखा है जीरो पॉइंट थ्री, फिर three into P of x equal to three की वैल्यू आपको ये दे रखी है, twice of P of x equal to one, और ये सब है वन पॉइंट थ्री के इक्वल, है ना। तो देखो यहां से मुझे क्या मिल गया कि P of x equal to one plus में zero point six plus six times of P of x equal to one equal to one point three. इन दोनों को ऐड करा तो ये आ गया seven times of P of x equal to one, ये तो जाके माइनस हो गया one point three minus zero point six, तो ये आ गया जीरो पॉइंट सेवन। तो that means भाई हमारे पास P of x equal to one कितना आ गया, जीरो पॉइंट सेवन अपॉन में सेवन यानी जीरो पॉइंट वन। तो ये वैल्यू आपको याद रखनी है कि भाई x इक्वल टू वन की वैल्यू मुझे मिल गई, बट मुझे तो चाहिए P of x equal to zero की वैल्यू। तो हमने यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट और यूज करा कि जो सिर्फ प्रोबेबिलिटीज होती है हमारे पास उसका सम हमेशा वन होता है, बिकॉज आपको एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट और चाहिए जिसको आप यूज करके कैलकुलेशन कर सको। तो समेशन पी ऑफ एक्स का मतलब P of x equal to zero जो हमसे पूछी गई है, फिर P of x equal to one, फिर P of x equal to two, फिर P of x equal to three. इन सबका सम किसके इक्वल आ रहा है बेटा, वन के। इन सबका सम किसके इक्वल आएगा, वन के। तो देखते हैं, तो P of x equal to zero कितना है बेटा हमारे पास, अच्छा वो तो फाइंड आउट करना है। P of x equal to one हमने निकाल लिया zero point one, P of x equal to two दे रखा है zero point three, P of x equal to three दे रखा है twice of P of x equal to one, तो वो जीरो पॉइंट टू आ गया इक्वल टू वन। तो ये आ गया जी P of x equal to zero, ये कितना हो गया जी zero point one plus zero point three, zero point four plus zero point six, तो वन माइनस जीरो पॉइंट सिक्स यानी आंसर आ गया जी हमारे पास जीरो पॉइंट फोर। तो यानी ऑप्शन ए हमारे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो बेटा बहुत बढ़िया टाइप का क्वेश्चन है ये, ठीक है, क्योंकि आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन गिवन है, फिर आपसे एक चीज पूछी हुई है, तो इसमें आपकी कैलकुलेशन बहुत फास्ट होनी चाहिए, ठीक है, आपको एकदम करेक्ट रिजल्ट तक पहुंचने के लिए। तो बहुत बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है ये, ठीक है, ध्यान से समझना बेटा इसको और फिर नोट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा आप। अगेन आपको एक probability distribution दे रखा है और आपसे क्या पूछा गया है, ई ऑफ एक्स। तो ई ऑफ एक्स का मतलब हमारे पास क्या होता है, सिंपली कि आपसे मीन पूछा गया है, ठीक है, और मीन का फॉर्मूला हमारे को पता है summation of x into P of x. तो यानी कि thirty into one by five plus ten into three by ten. और यहाँ पे बेटा घबराना मत, रैंडम वेरिएबल एक्स है और एक्स की वैल्यू नेगेटिव हो सकती है, हमने बात करी हुई है, रैंडम वेरिएबल एक्स की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव जीरो कुछ भी हो सकती है। तो ये minus ten into one by two. अब इसको सॉल्व करना है तो पहले देखो ये हो जाएगा फाइव सिक्स जा, तो सिक्स प्लस थ्री माइनस फाइव, तो नाइन माइनस फाइव यानी आंसर आ गया फोर। सिंपल कैलकुलेशन, ठीक है, आपसे बस वो कंफ्यूज करने के लिए आपको माइनस में दे रखा है, बाकी और इस क्वेश्चन में कुछ और ऐसा कुछ था नहीं।
देन बेटा अगेन आपको एक डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दे रखी है, इस बार सिर्फ आपसे पूछा है कि ई ऑफ एक्स स्क्वायर। अब कई बच्चों को वेरिएंस का फॉर्मूला याद हो जाता है, ठीक है, आपको मीन का फॉर्मूला याद रह जाता है, बट आप लोग भूल जाते हो कि ई ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है, ठीक है ना। हमने वेरिएंस का फॉर्मूला क्या पढ़ा है, वेरिएंस का फॉर्मूला हमने ऐसे पढ़ा है कि भाई ये E of X square minus E of X का होल स्क्वायर है, और इसको आप ऐसे भी लिखते हो summation of X square into P of X minus summation of X into P of X का होल स्क्वायर, ठीक है। ये काम आप करते हो, बट कई बार क्या होता है कि आप भूल जाते हो कि भाई ये ई ऑफ एक्स स्क्वायर का मतलब क्या है, तो E of X square is same as this, ठीक है। तो यानी इस क्वेश्चन में कि जो आपको फाइंड आउट करना है ई ऑफ एक्स स्क्वायर वो किसके इक्वल है, summation X square into P X के इक्वल है। किसके इक्वल है बेटा, summation of X square into P of X के इक्वल है। अब एक्स स्क्वायर का मतलब क्या हुआ हमारे पास कि आपके पास ये जो एक्स की वैल्यू है पहले उसका स्क्वायर करो और इंटू मल्टीप्लाई करो उसकी प्रोबेबिलिटी, फिर प्लस नेक्स्ट एक्स का स्क्वायर इंटू उसकी probability, प्लस नेक्स्ट एक्स का स्क्वायर इंटू उसकी प्रोबेबिलिटी, फिर नेक्स्ट एक्स का स्क्वायर इंटू उसकी प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अब कैलकुलेशन कर दो बेटा, ये आ गया वन बाई टेन, ये आ गया फोर बाई फाइव, थ्री का स्क्वायर नाइन थ्री जा, ये आ गया जी twenty seven by ten, four का स्क्वायर ए सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू बाई फाइव, ठीक है, यही होगा। अब एलसीएम ले लो जी, एलसीएम आ गया टेन, ये हो गया वन प्लस फोर टू जा एट, ये ट्वेंटी सेवन, ये सिक्सटी फोर हो गया, तो कितना हो गया बेटा ये अब आपके पास नाइन थर्टी, ये हो गया nine, nine plus twenty seven thirty six, thirty six plus sixty four आ गया बेटा हंड्रेड, अपॉन में thirty six plus sixty four hundred, तो हंड्रेड बाई टेन, तो यानी ये आ गया हमारे पास टेन, तो यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही आ रहा है। तो बस अगेन बेटा एक तो मीनिंग पता होना चाहिए आपको कि ई ऑफ एक्स और ई ऑफ एक्स स्क्वायर का मतलब क्या है, ठीक है, और साथ में कैलकुलेशन, दैट्स इट, ठीक है। ये सबसे इजी टॉपिक है बेटा आपके पास probability distribution का, मैं फिर बोल रहा हूँ बहुत इजी टॉपिक है, बहुत स्कोरिंग टॉपिक है। इससे आपके पास जो सेक्शन ए में कंपलसरी क्वेश्चन आ रहा है वो किसी भी हालत में आपने ना छोड़ना है ना गलत करना है, उसको जरूर अटेम्प्ट करना है और एकदम करेक्ट अटेम्प्ट करना है, बिकॉज बहुत ईजी टॉपिक है, ठीक है। तो को, अ, कोर के लिए तो आपके पास अलग से प्रोबेबिलिटी के और भी टॉपिक हैं, बट अप्लाइड वालों के लिए तो सिर्फ इतना ही है बेटा प्रोबेबिलिटी के अंदर, तो उनको तो पूरी जी जान लगा देनी है इसके अंदर। कोर वालों को भी पता है कि बेटा ये सेक्शन ए का पार्ट रहना है, तो आपको भी पूरी मेहनत से करना है वाला काम।
देन बेटा एक अगले बढ़िया टाइप का क्वेश्चन कि आपके पास एक रैंडम वेरिएबल x है जिसके लिए ई ऑफ x आपको दे रखा है थ्री, ठीक है। वो आप देखो ई ऑफ x और वही ई ऑफ एक्स स्क्वायर के लेवल पर क्वेश्चन आ गया। यहाँ पर थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है कि e of x square equal to eleven है, ठीक है। Then the variance of x, तो आपसे वेरिएंस पूछा है। अब भाई वेरिएंस का फॉर्मूला डायरेक्ट पता है हमारे को, ठीक है, अभी पीछे रिवाइज भी करा है। It is E of x square minus E of x का होल स्क्वायर। तो बेटा आपको वेरिएंस का फॉर्मूला इस फॉर्मेट में भी पता होना चाहिए, वरना आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो गए कि ये गिवन क्या है और उसका करना क्या है। तो ई ऑफ एक्स स्क्वायर का मतलब हो गया इलेवन, ई ऑफ एक्स है थ्री, तो काम खत्म, ठीक है। बस वो है कि आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए था, तो आंसर आ गया हमारे पास ऑप्शन नंबर सी। तो हमारे को बड़ा सिर्फ ये फॉर्मूला याद होना चाहिए था इस क्वेश्चन के लिए। Can let x be a discrete random variable, then the variance of x is, दिखाओ बेटा कितने क्वेश्चन आ रहे हैं आपके पास उसी फॉर्मेट के, कि जो आपके पास वेरिएंस का फॉर्मूला है वो जब वो ई की टर्म्स में लिखा जाता है तो उसको कैसे लिखते हैं। क्या ये होता है? नहीं। क्या बीच में प्लस होता है? नहीं। क्या बीच में माइनस होता है? यस। अंडर रूट तो होता ही नहीं है। अंडर रूट किसमें होता है? अंडर रूट होता है स्टैंडर्ड डेविएशन में। याद है ना आपको कि standard deviation is under root of variance. तो स्टैंडर्ड डेविएशन में अंडर रूट होता है, वेरिएंस के लिए बात हो रही है यहाँ पर, तो वहां पर तो अंडर रूट आएगा ही नहीं। तो यानी ऑप्शन सी आपके पास बिल्कुल करेक्ट फॉर्मूला रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है बेटा। फिर अगेन बेटा एक और बढ़िया टाइप का क्वेश्चन आ गया, इसको भी आप लोग स्टार मार्क कर सकते हैं कि the random variable x can take value zero one two three, that means again आपके पास चार वैल्यूज ले सकता है एक्स। गिवन क्या है आपको कि जो p of x equal to zero, साथ साथ लिखते जाते हैं बेटा कि जो p of x equal to zero है वो इस बार इक्वल है p of x equal to one के, और वो इक्वल है स्मॉल पी के। फिर बोला है कि जो p of x equal to two है वो इक्वल है p of x equal to three के, बट वो वैल्यू किसके इक्वल है ये नहीं दे रखी। फिर आपको बोला है कि जो ई ऑफ एक्स स्क्वायर है वो इक्वल टू, ये बेटा यहाँ पर ट्वाइस आना था, इक्वल टू का साइन उधर आ गया, twice of E of x है, ठीक है। तो find the value of p, आपको p की वैल्यू बतानी क्या आएगी। चलिए देखते हैं। सबसे पहले जो इंफॉर्मेशन गिवन है उन्हीं का यूज करते हैं। भाई हमारे को सबसे पहले कि हमारे को, अ, ई ऑफ एक्स स्क्वायर की वैल्यू पता है कि भाई E of x square equal किसके है, twice of E of x के। तो that means E of x square का मतलब क्या हुआ, जीरो का square into P of x equal to zero, one square into P of x equal to one, two square into P of x equal to two, plus three square into P of x equal to three. यही मतलब हो गया ई एक्स स्क्वायर का, और इक्वल है ट्वाइस वो किसके, ई ऑफ एक्स के। ई ऑफ एक्स का मतलब हो गया mean summation x into P x, तो उसका मतलब हुआ जी zero into P of x equal to zero plus one into P of x equal to one plus two into P of x equal to two plus three into P of x equal to three. ठीक है, ये इंफॉर्मेशन बेटा अब आपको गिवन है। अब यहाँ पर देखो हम लोग क्या क्या कर सकते हैं। भाई पहला पार्ट तो जीरो हो गया, वन का स्क्वायर वन हो गया, P of x equal to one दे रखा है पी, तो ये, ये तो हट गया हमारे पास पूरा, जीरो हो गया। इसकी बात करिए कितने आ गया जी पी, फिर टू का स्क्वायर टू, फिर P of x equal to two है। इनको ना हम लोग के लेट कर लेते हैं, ध्यान से, इसको हमने क्या लेट कर लिया इक्वल टू के, कि जो P of x equal to P of x equal to three है, P of x equal to two, जो P of x equal to three है उसको हमने के लेट कर लिया। तो ये आ गया जी पी प्लस फोर के, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन, और एक के इक्वल टू ट्वाइस, पहले वाला तो जीरो हो गया, P of x equal to one का मतलब बेटा हो गया पी अगेन, ठीक है ना, फिर प्लस टू इंटू में P of x equal to two का मतलब के, और ये थ्री इंटू के, ठीक है। तो यानी ये इक्वेशन बन रही है हमारे पास p plus thirteen k, because ये four k plus nine k add हो गया, ये हो गया two into P plus five k, तो ये बनेगा बेटा p plus two p plus ten k, ठीक है बेटा। अब जब इनको आप सिंप्लीफाई करोगे तो क्या करो भाई, p को इस तरफ भेज दो, इसको इधर भेज दो, तो थर्टीन माइनस टेन हो जाएगा थ्री के इक्वल टू पी। तो भाई ये एक इक्वेशन आ गई कि पी की वैल्यू किसके इक्वल आ रही है आपके पास, थ्री के के, ठीक है। तो एक रिलेशन मुझे ये मिल गया, और दूसरा रिलेशन आपको पता है हमेशा कि जो summation of P of x होता है वो इक्वल टू वन होता है। तो आपको पता है भाई P of x equal to zero plus P of x equal to one plus P of x equal to two plus P of x equal to three, ये हमेशा किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल होगा, ठीक है। अब इसी को हमने यूज करना है बेटा। P of x equal to zero कितना है अभी हमारे पास, small p, P of x equal to one small p, ये के और ये भी के, ये इक्वल टू कितना है हमारे पास वन। तो यानी two p plus two k equal to one. तो यहां से के की वैल्यू निकाल दो, के की वैल्यू आ जाएगी पी बाई थ्री, ये इक्वल टू वन, ये आ गया अपॉन में थ्री, ये कितना हो गया six, eight p by three equal to one. तो पी की वैल्यू आ रही है बेटा हमारे पास थ्री बाई एट। तो काफी बढ़िया क्वेश्चन था क्योंकि टाइम लगा है, बट कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है तो जल्दी भी हो सकता है, आपकी कैलकुलेशन के ऊपर डिपेंड करता है।
तो ऑप्शन बी हमारे पास एकदम करेक्ट आंसर आया बेटा इसका कि पी की वैल्यू क्या आई है हमारी थ्री बाय एट। तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, ध्यान से पूरा समझ के नोट करना। बट अगर आप देख रहे हो तो हर बार क्या हो रहा है कि जो क्वेश्चन में कंडीशन गिवन है वो यूज हो रही है और दूसरी कंडीशन हमेशा ये वाली यूज हो जाती है कि भाई हमारे पास जो सम है प्रोबेबिलिटीज का वो हमेशा वन आता है probability distribution के अंदर, ठीक है। तो इस बात का बहुत ध्यान रखना है आपने, इसको बेटा नोट डाउन कर लो। अब आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर, करके which of the following, which of the following, हाँ, which of the following is true for the probability distribution of the discrete random variable x and y। तो अब आपको बेटा दो अलग-अलग probability distribution दे रखे हैं, ये भी अलग लेवल का क्वेश्चन है बेटा, आप लोगों ने पहले इस तरह से शायद क्वेश्चन नहीं करा हो कि एक्स एंड वाई बेटा दो हमारे पास अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशंस दे रखी है, ठीक है। अब आपसे पूछा है कि उन डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए क्या रिलेशन आ रहा है, तो रिलेशन किस किस के बीच में हर बार ई ऑफ एक्स के बीच में और ई ऑफ वाई स्क्वायर के बीच में। अगर आप चारों ऑप्शन देखोगे, ठीक है, तो उसमें आपको एक्स के लिए सिर्फ ई ऑफ एक्स निकाला गया है और वाई वाले डिस्ट्रीब्यूशन के लिए सिर्फ ई ऑफ वाई स्क्वायर निकाला गया है। तो ये टाइम वेस्ट नहीं करना कि भी पहले ई ऑफ एक्स निकाल रहे हैं फिर ई ऑफ एक्स स्क्वायर निकाल रहे हैं, नहीं, क्वेश्चन में बड़ा आपने स्मार्टली प्ले करना है, आपने ऑप्शन से देखना है कि आपको क्या क्या चाहिए। तो एक्स के लिए हमारे को चाहिए भाई ई ऑफ एक्स, उसका फॉर्मूला हमारे को पता है भाई zero into one by five plus one into two by five. आप डायरेक्टली शुरू करोगे two into one by five plus three into one by five, ठीक है। एलसीएम आ गया इसका फाइव, ये आ गया जी zero plus two plus two plus three, तो यानी ये आ गया बेटा हमारे पास सेवन बाई फाइव, क्या ई ऑफ एक्स, ठीक है जी। अब आ जाते हैं बेटा वाई पर, वाई के लिए हमें फाइंड आउट करना है ई ऑफ वाई स्क्वायर, तो उसका मतलब zero square into one by five, one square into three by ten, two square into two by five plus three square into one by ten, ठीक है। तो अब इसका अगर मैं एलसीएम लूँ तो एलसीएम तो टेन आ जाएगा, ये तो जीरो ही रहेगा, ये हो जाएगा थ्री, टू का स्क्वायर हो गया फोर, फोर टू ज़ा एट, और क्योंकि डिनोमिनेटर में फाइव है तो इसको आप ऐसे लिख लो एट इंटू टू और थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ये हो जाएगा बेटा, अ, sixteen plus three nineteen plus nine twenty eight by ten, तो विच इज फोर्टीन बाई फाइव, ठीक है। तो आप देखते हैं भाई हमारे पास ई ऑफ एक्स है seven by five, E of Y square है हमारे पास फोर्टीन बाय फाइव। तो यहाँ पर हमारे को साफ दिखाई दे रहा है कि डबल है क्या हमारे पास, आप यहाँ पर आराम से बोल सकते हैं कि जो ई ऑफ वाई स्क्वायर है वो डबल आ रहा है किसका, ई ऑफ एक्स का। ठीक है, तो अगर आप ऑप्शन वाइज देखेंगे तो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट बैठेगी हमारे पास। ठीक है, तो ये भी एक बड़ा नया क्वेश्चन था, एक बढ़िया लेवल का क्वेश्चन था। ठीक है, जो आपके पास cuet के एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन फॉर्मेट में पूछा जा सकता है। ठीक है बच्चा, चलिए अब बेटा आपको जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो आपको पूरा टेबल के अकॉर्डिंग नहीं, इस तरह से भी दे सकते हैं। ठीक है, और फाइंड आउट क्या करना है आपको, ई ऑफ एक्स यानी मीन। तो चलो देखते करना क्या है बेटा हमारे को, कि आपको मीन फाइंड आउट करना है तो फॉर्मूला आपको पता है। तो पहले हमारे पास क्या होगा, एक्स, एक्स पहला क्या होगा भाई, वन से स्टार्ट हो रहा है, तो one into P of X equal to one, फिर two into P of X equal to two plus three into P of X equal to three. कहां तक जाना है बेटा हमारे को, सिक्स तक जाना है। इसी तरह से four into P of X equal to four plus five into P of X equal to five plus six into P of X equal to six. ये हमारे को फाइंड आउट करना है क्योंकि हमारे को मीन फाइंड आउट करना है। अब वन के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है P of X equal to one, तो वो कह रहा है कि अगर एक्स की वैल्यू वन टू थ्री में से कोई भी है तो आपके पास probability की वैल्यू होगी के एक्स स्क्वायर। मतलब, मतलब क्या हुआ कि अगर मैं P of X equal to one की बात कर रहा हूं तो इस वाले में आप एक्स की जगह पर वन पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा के इंटू वन स्क्वायर। ऐसे ही P of X equal to two का मतलब कि आप इसमें एक्स की जगह पर टू पुट कर दो तो के इंटू टू स्क्वायर, फिर three into K into three square. But जैसे ही आपके पास फोर हो जाती है एक्स की वैल्यू तो आपको जो probability मिलेगी वो यहां से मिलेगी। तो अब आप इसकी जगह पर एक्स की वैल्यू फोर पुट करोगे तो टू के इंटू फोर प्लस फाइव इंटू, तो इस तरह से टू के इंटू फाइव, फिर सिक्स इंटू, तो टू के इंटू सिक्स। ठीक है, अब आप इसको कैलकुलेट कर दोगे। कैलकुलेट कैसे करा हमने कि भाई ये आ गया हमारे पास कितना, के प्लस में ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट के, थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन के, फोर टू ज़ा एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू के, फाइव टू ज़ा टेन, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी के, ये हो गया हमारे पास कितना, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू के। अब इन सबको ऐड करना तो बड़ा ध्यान से ऐड करना। ये हो गया बेटा नाइन के, नाइन प्लस ट्वेंटी सेवन ये हो गया थर्टी सिक्स के, सिक्सटी एट के, वन वन एट और सेवेंटी टू, तो 190, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास 190 के, जो मीन आया है वो 190 के आया है। तो अब मुझे सिर्फ यानी कि के की वैल्यू चाहिए, और के की वैल्यू हमें पता है कि बेटा क्वेश्चन वही है पुराना, बस पूछा अलग तरीके से कि जो हमारे पास सबकी प्रोबेबिलिटीज है उनका सम कितना आएगा, summation of P of X किसके इक्वल आएगा, 1 के। तो P of X equal to 1 कितनी थी जी हमारे पास ये, तो यानी कि के। फिर P of X equal to 2 कितनी थी, 4 के। फिर P of X equal to 3 कितनी थी, 9 के। P of X equal to 4 कितनी थी, 4 टू ज़ा 8 के। P of X equal to 5 कितनी थी, 5 टू ज़ा 10 के। P of X equal to 6 कितना था, 12 के। तो यहाँ से बेटा मुझे के की वैल्यू मिल जाएगी, ये हो जाएगा 5 के, 9 प्लस 5 14, 14 प्लस 8 22, 22 प्लस 10 32 प्लस 12, तो 44 के इक्वल टू 1। तो दैट मीन्स के की वैल्यू आ गई 1 बाय 44। तो यानी जो हमारा फाइनल आंसर आएगा वो आएगा 190 इंटू वन बाय फोर्टी फोर, ठीक है। है कोई ऑप्शन ऐसी 190 बाय, पर अभी कैंसिल आउट हो जाएगा 2 से, तो ये आ जाएगा टू, अ, नाइन ज़ा एटीन, टू फाइव ज़ा टेन, तो नाइन्टी फाइव बाई ट्वेंटी टू बच रहा है हमारे पास, ठीक है, which is option number B. देखो बेटा बढ़िया लेवल का क्वेश्चन, ठीक है, बट इसमें आपको जो टेबल है वो आपको डायरेक्ट आपको जो probability distribution है वो टेबल के फॉर्मेट में नहीं, एक फंक्शन के फॉर्मेट में ब्रेक करके दे रखा है, ठीक है। तो इस तरह से भी अगर आपके पास क्वेश्चन आता है तो आपको आराम से संभाल लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा कि 10 eggs are drawn successively with replacement. अब बेटा सक्सेसिवली विद रिप्लेसमेंट तो यानी बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन बन जाता है ये हमारे पास। From a lot containing 10% defective eggs, with 10% defective eggs हैं, the probability that there is at least one defective egg, तो आपको बताना है कि there is at least one defective egg, इसका मतलब हुआ आपको बताना है पी ऑफ एक्स। देखो याद रखो बेटा, एटलीस्ट का मतलब क्या होता है, greater than equal to, and at most का मतलब क्या होता है, लेस देन इक्वल टू, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, बार बार वहां पर सोचना नहीं है कि एटलीस्ट का मतलब होता है greater than equal to and at most का मतलब होता है लेस देन इक्वल टू। तो एटलीस्ट वन तो मतलब P of X greater than equal to 1, तो यानी कि P of X equal to 1 plus P of X equal to 2, and कहां तक भी आपने 10 एग निकाले हैं तो and so on till P of X equal to 10 तक, है ना। अब भाई आपके पास इन सबको कैलकुलेट करने में तो हालत खराब हो जाएगी अगर इंडिविजुअली कैलकुलेट करने पड़ी। तो हम लोग यहाँ पर एक रिवर्स रूल यूज करते हैं, किसका, कि भाई हमारे को पता है कि जो समेशन है सारी probability का वो इक्वल टू 1 होता है, और जो विद रिप्लेसमेंट वाले का क्वेश्चन जब बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में होता है तो हमेशा वो एक्स जो है वो 0 से स्टार्ट होता है। तो यानी कि हमारे पास भाई P of X equal to 0 से लेकर 10 तक का जो सम है वो हमारे पास वन होता है। तो हमसे वन से टेन तक का सम पूछा गया है, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ one minus P of X equal to zero. ठीक है, सिर्फ जीरो छोड़ के बाकी सबका सम पूछा गया है तो जीरो का अब उस तरह भेज दो, तो one minus P of X equal to zero. अब फॉर्मूला रिवाइज करो बेटा, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में P of X equal to R हमने क्या पढ़ा है, it is equal to N C R. पहले हमेशा क्यू आता है, फिर हम बाद में हमेशा पी आता है। ठीक है, एन आ गया आपके पास, कितने एक्स ड्रॉ करे गए, तो एन इक्वल हो गया टेन के। तो इस बार आपसे पूछा है P of X equal to zero, तो यानी क्या हो जाएगा टेन सी जीरो क्यू। अब आता है पी और क्यू, आपको दे रखा है कि टेन परसेंट डिफेक्टिव आइटम्स है, तो probability of defective item ten by hundred यानी वन बाय टेन होगी, और क्यू आपको पता है हमेशा वन माइनस पी होता है, तो यानी ये आ गया आपके पास नाइन बाय टेन। तो ten C zero Q, Q कितना है हमारे पास नाइन बाय टेन की पावर इन दोनों का डिफरेंस यानी टेन, और पी यानी वन बाय टेन उसकी पावर सी का सबस्क्रिप्ट रहती है हमेशा, क्यू की पावर हमेशा इन दोनों का डिफरेंस रहती है और सी की पावर इसका सबस्क्रिप्ट रहती है। और बेटा ये आएगा, एंड जब सी में सबस्क्रिप्ट में जीरो हो तो रिजल्ट आता है वन, तो ये आ गया बेटा नाइन बाय टेन की पावर टेन का मतलब नाइन की भी पावर टेन और टेन की भी पावर टेन और ये भी वन। इसका एलसीएम लोगे क्योंकि आपको ऑप्शंस इस तरह से दे रखी हैं, तो हमारे को ये एलसीएम लेके भी ही पता चलेगा कि कौन सी करेक्ट ऑप्शन हमारा आंसर है। तो अगर आप मैच करोगे तो हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन ही बिल्कुल मैच करती है एग्जैक्टली, तो वही हमारा आंसर है कि ten raise to power ten minus nine raise to power ten upon ten raise to power ten. ठीक है, तो एलसीएम लेने की जरूरत इसलिए पड़ी because जो ऑप्शन है आपकी वो इसके अकॉर्डिंग दी गई थी, तो हमारे को भी इसके अकॉर्डिंग ही काम करना था। ठीक है बच्चे, चलिए फिर कह रहे हैं ना box containing hundred bulbs ten are defective. भाई हंड्रेड बल्ब में से जो दस बल्ब है वो क्या है, डिफेक्टिव है, तो यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफेक्टिव बल्ब कितनी होगी, सेम यहाँ पर भी टेन बाय हंड्रेड यानी कि one by ten. So that means बेटा क्यू कितना आ जाएगा हमारे पास नाइन बाय टेन। ठीक है, इतनी इंफॉर्मेशन तो हमारे को फर्स्ट लाइन से पता चल गई। फिर कह रहा है कि that probability that out of a sample of five bulbs none is defective. तो नन इज डिफेक्टिव का मतलब हुआ कि आपको P of X equal to zero find out करना है। सेम बेटा अभी करा है हमने ये वाला काम, तो बिल्कुल अभी अभी करा है। क्या फॉर्मूला है इसका, ten C zero, because N ten है हमारे पास, ठीक है ना, नहीं सॉरी एन हंड्रेड है, नहीं आपने सॉरी सैंपल फाइव बल्ब्स कहना है, हाँ तो सॉरी एन फाइव है, तो हम तो सैंपल साइज देखते हैं उसमें, तो फाइव सी जीरो Q raise to power इन दोनों का difference, P raise to power C का सबस्क्रिप्ट। तो ये वन हो गया बिकॉज सी जीरो है, क्यू यानी कि नाइन बाय टेन की होल पावर फाइव और ये वन बाय टेन की होल पावर जीरो और anything raise to power zero is one, तो बचा क्या सिर्फ नाइन बाय टेन की होल पावर फाइव। तो यानी जो ऑप्शन सी है वो हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। ठीक है, तो बेटा आप ये बर्नौली ट्रायल्स के क्वेश्चन बोल लो या बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के क्वेश्चन बोल लो, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड है, तो बस आपको उनके फॉर्मूले में जो जो पैरामीटर यूज होते हैं उनको ढूंढना है और फॉर्मूला अप्लाई कर देना है, दैट्स इट। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा कि insurance company has found that 50% of its claims are for damages resulting from accident. अच्छा, एक इंश्योरेंस कंपनी है, वो कहती है कि भाई जो भी इनके पास क्लेम आते हैं उसमें से आधे क्लेम यानी 50% क्लेम वो आते हैं एक्सीडेंट की क्लेम आते हैं हमारे पास, उनकी कंपनी के पास। The probability that a random sample of 10 claims, अब अगर कोई भी सैंपल है 10 क्लेम्स का तो उसमें contain fewer than 2 for accident, मतलब अगर मैं बोलूं कि जो एक्स है हमारे पास जो डिनोट कर रहा है कि वो एक्सीडेंट वाले क्लेम है, तो आपको बताना है क्या probability है कि जो पी ऑफ एक्स है वो लेस देन 2 होगा। ये आपको बतानी है कि फ्यूअर देन 2 का मतलब क्या हुआ कि 2 से कम की probability बतानी कि क्या होगी। तो इसका मतलब हुआ 2 से कम मतलब 1 हो सकता है और 1 से कम 0 हो सकता है, इससे और कम तो हो नहीं सकता। अब आपके पास बड़ा फॉर्मूला है P of X equal to 1 का formula N C one Q raise to power इन दोनों का difference P raise to power C का सबस्क्रिप्ट। ये आ गया N C zero Q raise to power N minus zero P raise to power zero. अब एन हमारे पास कितने भैया सैंपल में 10 बल्ब्स हैं, तो एन 10 हो गया, तो टेन सी वन। अब बात आती है पी और क्यू। उसने क्वेश्चन में बोला है कि भाई 50% जो है वो एक्सीडेंट की वजह से, तो इसका मतलब probability कितनी हुई जी वन बाई टू, और क्यू भी हमारे पास वन माइनस पी करके कितना आ गया वन बाई टू। तो बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है आपको, तो क्यू की value one by two raise to power nine और ये हो जाएगा one by two raise to power one. फिर ये टेन सी जीरो, ये आ जाएगा one by two raise to power ten and one by two whole raise to power zero. जब सबस्क्रिप्ट में 1 हो तो आंसर 10 होता है, आपको बताया है ना कि भाई एन सी जीरो हो या एन सी एन हो रिजल्ट हमेशा 1 आएगा। बट अगर एन सी वन है या N C N minus one है तो रिजल्ट हमेशा एन आएगा। ठीक है, ये रूल याद रखना बेटा, ये रूल आपको अच्छे से याद रखना है। तो ये आ गया बेटा टेन इंटू वन बाय ये two raise to power nine हो जाता है five one two into one by two, ये वन हो गया, ये हो गया वन अपॉन में फाइव वन टू इंटू में, हाँ बस फाइव वन टू नहीं, ये टू की पावर टेन होता है वन जीरो टू फोर, और वो तो वन हो ही गया।
ठीक है, तो आंसर में क्योंकि आपको एलसीएम लेना है तो आप देखोगे तो ये आएगा टेन अपॉन में, ये भी जब तुम करोगे तो वन जीरो टू फोर ही बनेगा, और ये one upon one zero two four है तो दैट मीन्स इलेवन अपॉन में वन जीरो टू फोर। तो अगर मैं ऑप्शन वाइज देखूँगा तो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो अगेन बेटा मैं आपको जैसे बार बार बोल रहा हूँ कि फॉर्मूले में पहले आपको देखना है कि फाइंड आउट क्या करना है, और उसको फाइंड आउट करने के लिए आपके पास जो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर पैरामीटर्स यूज होते हैं पी क्यू एन आर, उनको देखना है कि क्या है, बस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करनी है और आपको आंसर निकालना है। क्लियर बच्चे, इसको नोट कर लो। अब देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि during a pandemic ten percent of the patients who have the disease get complications, मतलब दस परसेंट जनता को अगर डिजीज हो जाती है, ठीक है, तो उनको कॉम्प्लिकेशंस होती है। तो if hundred patient of a locality get infected by the disease then that standard deviation of the number of patient getting complication. तो यानी भाई आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालनी है सबसे पहले। स्मॉल पी हमारे को दे रखा है कि भाई टेन परसेंट जनता को ही हमारे पास क्या होती है, कॉम्प्लिकेशन होती है, तो यानी वो हो गया टेन बाय हंड्रेड यानी कि वन बाय टेन। ठीक है, तो दैट मीन्स हमारे पास क्यू कितना आ गया, क्यू आ गया वन माइनस पी यानी कि नाइन बाय टेन। ठीक है, if hundred patients of a locality get infected by the disease, तो यानी एन हमारे पास कितना है, हंड्रेड है। तो अब देखो आपको बेटा बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में सारे फॉर्मूले बताए हैं कि हमारे पास मीन का फॉर्मूला सिंपली क्या हो जाता है, एनपी। हमारे पास वेरिएंस का फॉर्मूला क्या होता है, N into P into Q, और जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो अंडर रूट ऑफ वेरिएंस होती है, तो it is given by under root of N P Q. ठीक है बेटा, सिंपल चीज है बिल्कुल। तो हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन कितनी आ गई, under root of N into P into Q, यानी कि अंडर रूट ऑफ एन है बेटा हंड्रेड, पी है वन बाई टेन, क्यू है नाइन बाई टेन, तो यानी कि अंडर रूट ऑफ नाइन, तो ये आ गया हमारे पास थ्री। तो option D is our correct answer. ठीक है, तो फॉर्मूला यूज करके आपको डायरेक्ट आंसर निकालना था। नेक्स्ट है कि ना binomial distribution if probability of getting success is P by is one by four, तो यानी स्मॉल पी दे रखा है आपको वन बाय फोर, तो इसका मतलब आपको क्यू मिल चुका है आराम से three by four, and standard deviation is three by two. Standard deviation यानी सिग्मा आपको दे रखा है थ्री बाय टू, आपको मीन निकालना है, आपको क्या फाइंड आउट करना है, मीन। ठीक है, सिंपल है। सिग्मा का मतलब क्या होता है भाई हमारे पास, under root of N P Q, वो है three by two, squaring both side कर देंगे तो एन पी क्यू इक्वल आ गया नाइन बाय फोर के। एन नहीं पता, पी है वन बाय फोर, क्यू है थ्री बाय फोर, ये इक्वल आ गया नाइन बाय फोर, एक फोर से फोर कैंसिल आउट, थ्री वन जा थ्री थ्री जा, फोर को उधर भेज दिया, तो एन आ गया बेटा हमारे पास ट्वेल्व।
ठीक है, एन ट्वेल्व आ गया। सो देयरफॉर मीन किसके इक्वल होता है, अभी पढ़ा है हमने, मीन इक्वल होता है एन पी के। एन है हमारे पास कितना, ट्वेल्व, पी है हमारे पास वन बाय फोर, तो मीन किसके इक्वल आ गया फाइनली, थ्री के इक्वल। तो डायरेक्ट बेटा आपके पास formula based question, quick calculation, but फॉर्मूले याद होंगे तब, ठीक है, वरना आप लोग सोचते ही रह जाओगे, ठीक है, बड़े वाले तरीके लगाओगे, टेबल बना के करोगे, कुछ नहीं मिलने वाला। नेक्स्ट है कि फॉर अ बाइनोमियल वेरिएट, ये भी बड़ा बहुत बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है, जैसे अभी हमने पहले करे थे। एन आपको दे रखा है थ्री है, और ये बोला है कि four times of P of x equal to one equal है three times of P of x equal to three के। तो आपको स्मॉल पी बताना है probability ऑफ सक्सेस। अब यहाँ पर बोला हुआ है कि बेटा ये बाइनोमियल वेरिएट है, तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला लगेगा। तो P of x equal to one का मतलब क्या हो गया, एन थ्री है, तो three C one Q raise to power इन दोनों का difference, P raise to power C का सबस्क्रिप्ट। सेम यहां पर थ्री एज इट इज, इसका मतलब क्या हुआ, three C three Q raise to power इन दोनों का difference, P raise to power C का सबस्क्रिप्ट। तो ये बना बेटा हमारे पास फोर सी, अभी थ्री सी वन है तो ये बनेगा थ्री, because सी के सबस्क्रिप्ट में वन है, क्यू स्क्वायर पी थ्री, ये आ गया one, Q raise to power zero one, और ये आ गया पी क्यूब। तो twelve Q square P minus three P cube equal to zero, सबको एक तरफ कर लिया हमने। अब हमारे पास क्या आ रहा है बेटा, यहाँ पर कॉमन देखो, एक तो थ्री कॉमन आ रहा है और एक पी कॉमन आ रहा है, बस बचा क्या, four Q square minus P square equal to zero. तो या तो बेटा three P equal to zero होगा, वहां से पी इक्वल टू जीरो आएगा, जो पॉसिबल नहीं है, because अगर पी इक्वल टू जीरो आता तो आपके पास ये वाली कंडीशन नहीं आती, ठीक है। तो that means ये तो आपका रिजेक्ट हो गया। दूसरा आया कि four Q square equal to P square है, तो यानी टू क्यू का होल स्क्वायर इक्वल है पी स्क्वायर के, तो that means to Q किसके इक्वल आ गया, पी के। ठीक है, यहाँ पर बेटा प्लस माइनस मत लगा देना, because ये probability है तो उसका रिजल्ट हमेशा पॉजिटिव ही आना है, ठीक है। पी भी रिप्रेजेंट करता है probability, क्यू भी रिप्रेजेंट करता है probability, तो उस चक्कर में गलत मत कर देना। बट आपको तो ये एक रिजल्ट मिल गया कि भाई जो पी है वो इक्वल टू है टू क्यू है यहाँ से। बट आप इससे क्या करोगे, आपको तो पी की वैल्यू चाहिए एग्जैक्ट, तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, इंपॉर्टेंट रिजल्ट जो हम आज के आज के इस वीडियो में आप कई बार यूज कर सकते हो बहुत सारे क्वेश्चन में, कि जो आपके पास टोटल probability होती है उनका सम हमेशा क्या होता है, वन। और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में टोटल probability कौन रिप्रेजेंट करता है, पी प्लस क्यू।
ठीक है, जो आपके पास x की वैल्यूज के ऊपर आना है वो तो आना ही आना है, p of x sigma p of x equal to one जो टेबल से आना है, बट यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए कि p प्लस क्यू भी किसके इक्वल होता है, वन के। तो ये रिजल्ट अगर याद है तो क्वेश्चन खत्म है अब, ठीक है ना। तो p की जगह पर p बट q की जगह पर p बाई टू आ गया इक्वल टू वन, तो ये आ गया three p by two equal to one, तो p किसके इक्वल आ गया, टू बाई थ्री के। तो यानी कि ऑप्शन डी एकदम करेक्ट आंसर आ जाएगा। क्लियर एवरीवन? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा कि for a binomial variate x, तो ये भी बेटा उसी टाइप का क्वेश्चन है, इसको भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। क्या बोला है क्वेश्चन में कि अगर n इक्वल टू फोर है, p of x equal to zero आपको दे रखा है सिक्सटीन बाई एटी वन, तो आपको बताना है कि भाई p of x equal to four क्या होगा। आपको ये बताना है कि भाई p of x equal to four कितना होगा। तो देखते हैं बेटा, p of x equal to zero का क्या मतलब हुआ, एन सी जीरो, ठीक है, अपना एन फोर, चलो वैल्यू पुट कर देते हैं, q रेस टू पावर इन दोनों का difference, p raise to power zero equal to sixteen by eighty one. तो ये बेटा आपके पास कुछ भी हो एन की वैल्यू, क्योंकि सबस्क्रिप्ट में जीरो है तो ये तो वन ही आना है, क्यू हमें नहीं पता कितना है बट एन पता है फोर है, p raise to power zero one हो गया। इसको हम लोग टू बाई थ्री की होल पावर फोर लिख सकते हैं, तो हमारे को मिला कि q raise to power four equal है टू बाई थ्री की होल पावर फोर से, तो दैट मीन्स क्यू इक्वल आ गया टू बाई थ्री। अब बेटा अगर q equal to two by three है तो दैट मीन्स पी किसके इक्वल आएगा, वन माइनस क्यू, तो वो आ गया बेटा वन बाई थ्री के इक्वल। ठीक है, आपके पास पता है p प्लस क्यू का सम हमेशा वन होता है। अब मुझे फाइंड आउट करना है p of x equal to four, तो वो क्या होगा, four C four q raise to power zero और p raise to power four, तो ये वन हो गया, ये वन हो गया, p यानी कि वन बाई थ्री की होल पावर फोर, तो ये आ गया बेटा one by three raise to power four is eighty one. तो आपके पास वन बाई एटी वन यानी ऑप्शन सी एकदम करेक्ट आंसर आ गया। क्लियर बच्चा लोग, ध्यान समझ के इसको नोट कर लो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपके पास कि if the mean and the variance of a binomial distribution are two and one respectively, तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए मीन दे रखा है आपको कितना, टू, और वेरिएंस दे रखा है वन, तो then the probability of at least one success, किसकी प्रोबेबिलिटी पूछी आपसे, at least one success. At least one success का मतलब हो गया p of x greater than equal to one, इसका मतलब होता है p of x equal to one plus p of x equal to two, और इस बार तो हमारे को एन पता नहीं अभी, तो यानी ये जाएगा p of x equal to n तक। बट हमने बात करी हुई है स्टार्टिंग में, हमने ऐसा क्वेश्चन देखा था कि भाई हमारे पास अगर इस तरह से तो इतनी सारे केसेस आप नहीं काउंट करोगे, तो उसका उल्टा क्या होता है, One minus P of X equal to zero हम लोग काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो one minus P of X equal to zero का मतलब N C zero Q raise to power N P raise to power zero, but उसके लिए सब निकालना पड़ेगा। तो अब सब कैसे मिलेगा, देखो यहाँ से मीन का फॉर्मूला होता है एन इंटू पी, वो इक्वल है टू के, वेरिएंस होता है N into P into Q, तो वो किसके इक्वल आ गया, वन के। तो बड़े ध्यान से देखो, एन पी की वैल्यू कितनी है, टू, तो ये वैल्यू यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर दी, तो टू इंटू क्यू इक्वल आ गया वन के, क्यू इक्वल आ गया वन बाय टू के, ठीक है। तो अब पी आ जाएगा हमारे पास कैसे, वन माइनस क्यू, यानी कि वन बाय टू आ गया वो भी हमारे पास। अब ये पी की वैल्यू इसमें पुट कर दो, तो n into one by two is equal to two, तो एन किसके इक्वल आ गया, फोर के। तो सारी चीजें फाइंड आउट होगी। अब बस फॉर्मूले में पुट कर दो, तो one minus four C zero, Q है वन बाई टू की होल पावर फोर, पी है वन बाई टू की होल पावर जीरो, ये बना वन, ये बना वन बाई सिक्सटीन और ये बना वन। तो आंसर आ गया बेटा हमारे पास फिफ्टीन बाई सिक्सटीन। और अगर मैं ऑप्शन देखूं तो ऑप्शन डी मेरे पास बिल्कुल करेक्ट आ जाता है। क्लियर एवरीवन? बेटा विद दिस आपके पास probability distribution का जितना टॉपिक था वो हमने अच्छे से कवर अप कर लिया, ठीक है। अभी मैं फिर बता रहा हूँ बेटा, कोर मैथ्स के लिए probability वाला जो पार्ट है वो अभी होना है। ये आपके पास जो सिर्फ सेक्शन ए में probability distribution जिसके अंदर दो टॉपिक थे आपके पास, रैंडम वेरिएबल, ठीक है, यानी कि probability distribution and binomial distribution, हमने सिर्फ वो दो टॉपिक कवर अप करे हैं इस वीडियो के अंदर जो कि सेक्शन ए में आने हैं आपके पास, ठीक है, या फिर जो सिर्फ अप्लाइड मैथ्स के लिए जितना उनका सिलेबस है probability का वो है। बट कोर मैथ्स वालों के लिए probability के लिए एक अलग से वीडियो आएगी जिसमें उनके जो सारे टॉपिक है, कंडीशनल probability के, इंडिपेंडेंट इवेंट्स के, आपके बेस थ्योरम के and theorem of total probability के, वो टॉपिक्स की एक अलग वीडियो आपकी बनेगी, ठीक है, क्योंकि probability distribution और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन तो हम लोग इस वीडियो में कवर अप कर चुके हैं, ठीक है। तो हम वो वाली वीडियो हमने जानबूझ के अलग रखी है ताकि बच्चों को कंफ्यूजन ना हो, अप्लाइड मैथ्स वाले स्टूडेंट्स उसको भी ना कर लें कहीं, ठीक है, वरना वो उनको वो चीज़ें सिलेबस में नहीं है, वो वाली चीज़ें इलेवंथ में पढ़ चुके हैं, ठीक है। आप लोग ट्वेल्थ में पढ़ते हैं कोर वाले, बट अप्लाइड मैथ्स स्टूडेंट्स उनको इलेवंथ में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो आपके पास class 12th के लिए आपके पास cuet में सेक्शन ए के लिए सिर्फ probability distribution और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के टॉपिक है, तो वो हमने बेटा इस वीडियो के अंदर कवर अप करें, तभी ये वीडियो छोटी है। तो आपके पास सिर्फ दो टॉपिक की समझ लीजिए ये वन शॉट वीडियो है, ठीक है, जो कि अप्लाइड मैथ्स और कोर मैथ्स के लिए कंपलसरी है, ठीक है। अब जो दूसरी वीडियो आएगी probability की वो सिर्फ कोर मैथ्स वालों के लिए होगी, अप्लाइड मैथ्स का वहां पर कोई रोल नहीं रहेगा, उनको वो वीडियो नहीं देखनी है। क्लियर बच्चा लोग? तो बेटा विद दिस आप अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए एंड अगेन बेटा कमेंट बॉक्स का यूज करिए अगर आपको कोई भी रिक्वायरमेंट है, कोई भी डाउट वगैरह है तो, ठीक है। तो मिलते बेटा हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में विद द न्यू चैप्टर। आप अच्छे से पढ़ते रहिए and take care, good bye.